ढूरे गाइस तो आप में से बहुत सारे लोगों का कोशन था की मैने आखिर जो मेरे ब्राइडल लहंगे हैं वो कहा से लिये और लहंगे क्यों बोल रही हूं मै क्यों कि मैंने दो लॉह कै लिया था जी हां मैं इतनी महान लड़की हूं की मैंने एक नई दो दो ब्राइडल देखे एंड अब मैं आपको डीटेल्स बताऊंगी कि मैंने कौन सा लेंगा कहा लिया था कहा से लिया था और क्यों मैंने सेकंड टाइम लेंगा लिया था सारे कॉशन के आंसर आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे और में रेडी हो चुकी हूँ मेरे सारे सूटी लिया हो चुके मुझे नी पता ऐसा क्यों वाज बन रहा है हमारिया पर पो क्या होती है वाज क्यों नान शबाना शली ना रादा क्यों जाएंगे क्यों चैनल में सिसयुताया बढू जाएंगे आज लड़की पूरा-पूरा मेरी हल्प कर लिया बढ़ने आपको पता यह मैं व्लाग बनाई नहीं रहती है अब लुक्या कि आज़ों किरा यह क्तली पुला आज़ों कि अनल यह परी व्लागी है वह सबस्क्राइब कर दो करें है सबस्क्ताम यह भी करें गङ। और अब हम क्या करें एं किसके बदद चाए जो अब शुड़िए वीडियो हमने जहां एंड की थी मैं वहीं से बताती हूं जल्दी डिटेल में साथ साथ अटाश्मेंट जो भी रहेगी मैं शेयर करती हूं तो बात है आज से सिक्स मन्थ पहले की हांजी सिक्स मन्थ पहले मैं और मेरे ममी पापा हम सब लोग गए थे ब्राइडल लेने लेने नहीं इंसेंस देखने क्यों अलग अलग वह रहते हैं कि आप फर्स्टे जा रहे हो चानी जोग जा रहे हो यह कोई भी मार्केट जा रहे हो हम पहली बार फिफ्टी या फिट थर्टी परसंट ऑफ था लहेंगे एटी थाउजन के थे वहां पर फॉटी थाउजन के मिल रहे थे और काफी वर्थ भी थे बट उस टाइम मुझे लगा था कि नो इतना कोई कैसे लेलू वह भी घर के पास ही कि जाओं और लहेंगा लेके आऊ जाओं तो मैं वहां तो नहीं गई बट हमने वहां से लिया नहीं था देख लिये थे तीन चाड़ लेंगे लिये थे उन्होंने वीडियो अलाउनी की थी और क्वालिटी वाइस बहुत अच्छे थे बहुत हैवी थे सेकंड डे हम लोग और चीज़े शॉपिंग कर रहे थे अपन मैंने का चाननी चॉक जब हम गए थे तो वहां पर हम गए थे फर्स्ट शॉप पर गए बहुत गंदा एक्स्पिरियंस था उन्होंने तो हमने उनको बोला हमें बजट में चाहिए क्योंकि ब्रैडल लेंगे ऐसी चीज़ होती है सबकी अपनी चॉइस होती है इस मामले में मैं कोई कहता है लाखों भी खर्च कर दूंगी वह भी कम है बट मेरी प्रियारिटी थी मुझे बहुत महंगा नहीं लेना था क्योंकि जादा से जादा दस बार लाइफ में पहनेंगे जादा से जादा इससे जादा तो आई डोंट निकालकर हमारी से कोई पहनने वाला है कितनी वीडियो बना लेंगे कितनी जगाँ लेंगे कितनी शादियों में लेंगे तो मैं चालती थी कम पैसो में कम नहीं मतलां बजट में म्लन यह तो मैरी वह थी तिंक फीयंग से सबस्ते सब्सक्राइब नहीं था इतना पैसा देने के बावजूद अगर हमें कोई चीज में साटिस्फेक्शन ना मिले तो वहां से लेना बेकार है तो फर्स्ट एक्सपीरियंस तो बहुत गंदा था फर्स्ट शॉप का फिर मैंने पापा को बोला ममी को मैंने का एक दम ऐसी शॉप उस पर मत जाओ थोड़े हमें नॉर्मल शॉप पर जाना चाहिए दैन हमें बड़े शोरूम में जाना चाहिए मला दोनों तरीके का एक्स्पीरियंस किया था हमने हम बड़ी बड़ी शॉप पर बीजा रहे थे चोटी चोटी और बात सिर्फ पैसों की नहीं होती बात कही के बार अपनी पसंदगी भी होती जब कोई चीज पसंद ही नहीं आ रहे तो हम ले कैसे ले ना इसके बाद एक शॉप थी जहां पे हम लोग गए और बाहर उनके रेट्स भी काफी कम लिखे हुए तो 10,000 से उनकी स्टार्टिंग हो जाती है लहंगों की ब्राइडल की नॉन तो शायद 5,000 तो वो शॉप आपको मैं exactly मुझे नाम नहीं पता उनका मैं क्लिपटाच करूंगी यह लहंगा मैंने इस शॉप पे मलब 7-8 लहंगे देखने के बाद मुझे यह लहंगा काफी पसंद आया मेरे को यह वर्थ लग रहा था अकॉर्डिंग टू प्राइस तो म ब्लांक आउट होती है मैं तो थी मैं अपने शॉपिंग के टाइम पूरी शॉपिंग के टाइम में ब्लांक थी कि मुझे क्या करना है क्या नहीं और ब्राइडल लहंगे का डिसीजन हमेशा सामने छोड़ना सामने वाला अपना तो रखना एक कलर प्रियोरिटी वगारा आ आप नहीं देख पाओगे जब आप खुद पैन के खड़े होगे ना तो आपके सामने वाला अधा अच्छे से जज़ कर पाएगा कि आप पे वह चीज सूट कर रही है कि नहीं मुझ पे जादा तर डार्क कलर अच्छे लगते जैसे रेड भी मैं पैंती हूं जो डार्क र में ले लिया बूप करकर दे दिया सब कुष अढूर कर लिया घर की वराइडल में चली गई थिए चह हमेहने में सोहीं मैं कुम करन बनी के छे महीना मैं टेंशन फ्री थी एकदम एंड मुमेंट जब मेरी शादी का रहा गया आई थिंग वन वीक तब मुझे पता मैं क्या सोच रही हूँ कि आशिमा लेंगा वर्थ नहीं है मतलब मज़ा नहीं आया उसमें तो मेरे घरवालों ने मुझे गालिया दी कि वेटा आपको बहुत जल्दी याद आगी कि यह चीज की अच्छा नहीं है पहले नहीं बता सकती थी बहुत चीजे थी बट ऐसा भी नहीं था कि मुझे लेना ह है दूसरा लेना यह था कि दूसरा राइन लूगी और यह मेरे से शराल के तरफ से हो जाएंगा क्योंकि वहां से उन्हों ने मेरे को पेंट गी ने पने लिए जो मुझे खुद को ब्राइडल वाले डे पैन अब हाइस लेंगे कि दो कमिया जो थी वह मैं मैं खुद बता पहले चीज ना इसका मुझे ब्लाउस बिल्कुल नहीं अच्छा लगा ब्लाउस बहुत ज्यादा शॉट था मतलब ब्लाउस के लें यहां तक आ रही थी और मेरा जो नेकलेस था ब्रैडल नेकलेस ही मेरा इतना बड़ा था कितना गटिया लगेगा अगर आपके गला इतना लगा शोटा उसके पर आपकी जैल्री आ रही हो आप समझ गये थे मेरा मूट स्कॉइल हो गया उसी टाइम प्लस इसका लहंगा बहुत प्यार है लहंगे के अंदर कोई कमी निया लेकिन कमी का आरी है इसकी चुन्नी के अंदर चुन्नी का कलर यार परपल टोन जा रहे है परपल कहां से घुजरा है परपल लहंगा नहीं पैनना था मुझे मुझे चाह महरून कलर चाहिए था फिर मेरे को घरवालों ने डाटा भी था कि उस टाइम पर क्यों नहीं बोला लेते टाइम लिया क्यों इसको सारी बाते ठीक है बट लास्ट मुमेंट पर हमारी हेल्फ कर लेंगे आपको प्रिमयम उन्होंने जितने लहंगे दिखाये थे एड़ूंट फिंग उसमें से एक भी लहंग ऐसा होगा जो मैंने पहन के बोला हो कि नो और वर्ना जिस टाइम पे गई थी लह लेंगे लेने गई ती उस टाइम पे मुझे एक भी लहंगा निये पसंद आ आपको लगेगा कि हां यार दो लाग का लेंगा है और यह आपने 40,000 में ले लिया है यह चीज है उनके पास क्वालिटी है देखके आप भी कहोंगे आपने फिर मेरा फाइनल वाला ब्राइडल लेंगा देख लिया होगा जो कि मैंने यह वाला चूज किया था इससे इन्हों कि शादी से वन वीक पहले जाके मैं एक लहंगा लेके आई हूँ एक और लहंगा जो कि यह वाला है जो कि मेरा डिसीजन बढ़िया था क्यूंकि यार सब लोगों ने इस लहंगे की बहुत जादा तारिफ करी मम्मी ने भी सबने फैमली में भी प्लस मेरी जितने कजन्स है जितने भी लोग आ रहे थे और इवन इंस्टा पे यूट्यूब पे काफी लोग पूछ भी रहते हैं आपने लहंगा गाते लिया है तो मैंने लहंगा लिया है इस आईडी यह इनकी आईडी में मैं मैंशन कर देती हूँ डीवा फैशन और आप इनको इंस्टाग्राम पे जाती बाकी की शॉपिंग भी तो गाइस इस इस इट फोर दा वीडियो यही था सारा मेरा जमेला जो की बोलने में इतना सान लग रहे है बट रियल में प्लीस ऐसा डिसीजन मत लेना मैं आपको टिप नमबर टू दूँगे इस वीडियो के अंदर जैसे मैंने मेहंदी पे को ही उसको अच्छे सजेशन्स देने हैं अभी किसी और की शादी हो ना तो मैं ही जाओंगी सबसे पहले ऐसे नहीं ऐसे करना अपनी बारी में मैं पाता नहीं कौन से जोन में थी बाकी गाइज अब आपको नेक्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए आपको जो भी चीज करना तो मैं आपको देती रहूंगी आप मुझे बस अगली वीडियो का टॉपिक आप ही लोग सजेस्ट करना ताकि मैं आप लगों के लिए उस अकॉर्डिंग वीडियो बना दू बताना कि मेरा पहले वाला लहंगा जाद अच्छा ताकि दूसरा और एक चीज और में बत ज़िलरी का इश्यु आरहा था तो मैंने सोचा वह लहँगा मैं बाद में पहनगी अपनी बिदाइक के टाइम तो मैं निकाल लिया साथ में जुलरी मैं ने गोल्ड की डाल ली थी क्योंकि वह शॉट था लेंथ तो वह प्रॉब्लम भी नहीं और बहुत जादा प्यारा ल सीरियसली बट इनका आपको मैं बता देती हूँ चांदनी चौप के अंदर आप हनुमान मंदिर देखोगे हनुमान जी की मूर्ती चौराहे पे है बिल्कुल उसी के घुस्ते ही लेफ्ट में शौप है निदी तो वहाँ आप देख लेना और ज्यादा बहुत बड़ी शौप इस और जो फासितात भी वहाँ शौप को फे doesn't get है उनका फर्स है मुझे डिवा ने और मेरा सेओं लेहां पहले लावाले लहांगे के साथ खरीदा तो वह ने उसके साथ ज़ॉइन किया भही मै लास्ट मोमेंट पर जो चीज का है ये वैसे तो तारिष थुरूगी कि एक attraction मैं कैसी लड़की हूं है लेकिन कुछ भी decision मेरा गलत नहीं गया सब कुछ ले चुके थी jewelry heels सब कुछ ले चुके थी last में लहांगा change करके आई थी बस but बढ़िया था मेरी heels वगारा even मेरे बादवाले हैंगे से जादा मैच कर रही थी और all-over look जो कि मेनली मुझे मैटर करती है कि मेरी लुक कैसी आईगी लास्ट की और सेकंड टुपट्टा वगएरा सबको जा रहा था उस पर और मेरा जो फर्स लेंगा था वह बहुत प्यारा था वह मैं आप करवाचा वगएरा वह मैं पहनलिया करूंगी बहुत सारे उकेजन होंगे वो बहुत over heavy नहीं है वो काफी अच्छा है वो मेरे बास रखा रहेगा मेरे निशानी रहेगी and guys thank you so much मेरे वीडियो को देखने के लिए पूरा और अगर आप वीडियो देखके जा रहे हो तो subscribe भी करके जाना बाई बाई